सब्जियों से भरा पूरा नास्ता बनने में बड़ा आसान, खाने में बड़ा मज़ेदार ऐसा नास्ता सुबा सुबा मिल जाये तो फिर क्या? न सोडा, न एनू, न देही, न सिरका, सिर्फ और सिर्फ सब्जियों का भंडार है इस नास्ते में आज बनाओंगी मैं ऐसा नास्ता जो आपको, आपके फैमिली को बेहत पसंद आएगा बहुत ही कम तेल में बनाओंगी और बहुत ही हेल्दी बनेगा ये नास्ता तो चलिए शुरू करते हैं बनाना लेकिन हाँ उससे पहले अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक सरूर देखिएगा सबसे पहले इस नास्ते में ठेज सारी सब्सक्राइब ले लेजिए जो भी आप लोगों को पसंद है तो मैंने लिया है टमाटर, शिमला मिर्च, गाजर और प्यास, बारिक कटवा मिर्च, अदरग, धनिया, टमाटर मैंने एक आलू को कदू कस करके भिगो कर पहले से ही रख दिया था फिर मैं ले रही हूँ एक कटोरी चावल जिसको दो घंटे पहले आप भिगो कर रख दीजिए उसके बाद चावल को पीस लीजिए पीस्ते टाइम आधा कटोरी के लगभग पानी जरूर डाल दीजेगा और उसका एक फाइन पेश्ट बना दीजे आप चावल का आटा भी ले सकते हैं लेकिन चावल के आटे से जादा अच्छा चावल से ही बहुत बढ़िया बनेगा क्योंकि क्रिस्पी और क्रंची भी बनेगा आज इसमें बहुत बढ़िया सा टेश्ट लाने के लिए हम तड़का लगा लेते हैं मैंने तड़का लगाने के लिए वन टी स्पून तेल लिया है आधा चमच राई, आधा चमच सपेद तील और कड़ी पत्ता जिसे मीठी नीम बोलते हैं इन तीनों को हम पकाएंगे आप चाहे तो इसमें हेंग भी डाल सकते हैं पर मैंने हेंग नहीं एड़ किया है फिर इस मिस्रड में तड़का लगा दाल दीजे तड़का हम डालते हैं तो इसमें थोड़े से लंज आ जाते हैं इसलिए पेश्ट को अच्छे से मिस्स कर लीजे जिसे सारे लंज खतम हो जाएं जैसे ये चावल के पेश्ट बिलकुल प्लेन हो जाएं उसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून लाल मिर्च पॉडर और फिर इसमें धेर सारी सबचियां डालेंगे और कटी हुई लाल मिर्च बारी कटा हुआ अधरग बारी कटा हुआ गाजर बारी कटा हुआ शिमला मिर्च बारी कटा हुआ पियाज और बारी कटा हुआ टमाटर बारिक कटा हुआ धन्या को डाल कर अच्छे से इसको mix कर ले आप इसमें कोई भी सबजी डाल सकते हैं आपको प्याज या द्रक नहीं पसंद आती है तो आप इसको skip भी कर सकते हैं और मैंने एक कच्छा आलू बारिक कटा हुआ आलू लिया है इसको भी मैं डाल लेती हूँ और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ आपने देखा ना मैंने एक कटूरी चावल लिया है तो दो कटूरी सबची अब बारी आती है जो इसका स्वाद बढ़ाएगा इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे नमक डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब कुछ नहीं डालना है इसमें चलो अब हम इससे बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने पैन लिया है मेरा पैन थोड़ा छोटा है आप बड़ा भी पैन ले सकते हो और आप तावा भी ले सकते हो तावे पर भी बना सकते हो फिर उसमें मैंने थोड़ा सा ओईल लगाया और इस मेश्रड को डाल कर एकदम पतला फैला देना है इस मेश्रड को हम फैलाने के बाद पतला एकदम इसको हम एक से देड़ मिनट तक कवर करके पकाएंगे नीचे से बहुत बढ़िया सा पक जाए उपड़ से कलर शेंज हो जाए तो उपड़ से थोड़ा सा ओईल लगा देजे ओईल लगाने के बाद इसको पलट दीजे और मीडियम फ्लेम पर दूसरी तरफ से अच्छे से पकाईए जब ये अच्छे से पक जाए तो इसको प्लेट में निकाल दीजे ये देखिए फ्रेंड्स रंग विनंगा नाश्टा बनकर तयार है सॉफ्ट इतना है कि बस बनाये जो और खाये जाओ आप इसे दही के साथ भी खा सकते हो चटने के साथ भी खा सकते हो या कोई अचार, टामैटो सॉस, मुरबा, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो और नहीं है कुछ, ऐसे ही खाने में बहुत अच्छा लगता है इसे जरूर ट्राइ करिएगा देखने में क्रिस्पी जरूर है लेकिन खाने में बहुती सूपर सॉफ्ट और बहुती ज़्यादा टेश्टी है तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेस्पी कॉमेंट में जरूर रताइगा और अभी तक आप लोगोंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए ज़ाद ज़ाद शेयर कीजिए फिर मिलूगी मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ थैंक्स फोर वाचिंग